अ को घह प्रॉल स्टरेंट्स वेल्कम तो नियुवीडियो लेक्षर तो लास्तेशं में विए विए लग्सक्राइट प्रॉद पर या अर। रसके आप्लिकेशंस पर ईथी। तो आज हम क्या करेंगे एक-to जो लास्त लास्त जो डॉट्स होँज नों स्पह्स स्धोर्ट के लिए हमको सॉल करेंगे उसके बाद पर बद्वेलेक्ट्रिक पोटेंशल करेंगे स्फियर के वएसे। पोटेशल-पोटेशल है यह से तो को केफशांच को डिसकस करते हैं जो हमवल दिया था हमें तो देख था यह स्क्वार कि प्लेट है तो यह इसकी साइड ए है और इसके सेंटर से एबाइट पर एक चार्ज रखा होगा है क्यों इस प्लेट से पास वने वाला फ्लक्स कितना होगा इसको गॉस्लों की हैं तो इस तरह से इस्टर्चे बनाएंगे जिसी सेंटर पर रहें तो मैं एक बना दाँ क्यूब तो क्यूब बन गया इस क्यूब के सेंटर पर यह चार्ज है क्यूब के सेंटर पर चार्ज है है और मिली में भाद होगा पूर यह च्रया, पूरे क्वेच च्रया क्यूब से क्यूब बाइब गांकुन तो पूरे, क्यूब है फ्रेयक से क्यूब है तो, क्यूब है, 6-0-0-0-9 क्यूबाया क्योगर से만 Hershey domestically consciousness, समस्क्राइब céu सकते है एक यूरी चीज़े हर सहां यह एक चार्ज है यहां पैसे डिस्क बनी हुई है इसके से इसके रेडियस और यह एंगल ठीटा यहां पैसे इस्टिक से कितना फ्लक्स पार्स होगा इसके बनाईगे इससे इस से इंटर पर इंगी क्या कर रहा है ऐसे एक स्फियर तंजिले दर में इस स्फियर इस सेंटर पर मैंने यह चार्ज ले लिया क्यूं और यह यहां पर यह से डिस्क मांग रहते हैं यह को यह यहारी डिस्क इसका सेंटर इससे यह यह हार रडिस दल अलो एक हां की इस इस्ग पास विद नटर निकलना ना हैं इससे कितना प्ल submerged फस्वीर के इस वाले जे वाले फ्ले प्लॉक्स church एक प्लॉक्स पास फिर नाट रहे ऐसे, जैसे मेद्नाय ही खारी है इस स्फियर पॉक्टम वाले से थे पास होगी यहां से जितने लाइट आएगी या लाइन्स आएगी फिल्ड लाइन्स कुछ भी मालो आएसे लाइन्स इस वाले करव एरिया से भी पारस होगी सब्सक्राइब मतलता है कि एधियर हुआि देखिस राइन्स है कि बना अबुम धरूरा के श्यूंस कर्णम सकते हैं तो स्फेर कोँं से बनाहोत स्वेल बनाहों से बहुतänder है Chip एसे एकुषित बेच करता है और अधे पर दिस्क रशाव सा यहाँ पर और चकषट वाद अधे स्पर निंगा नार नार लेते हैं और धिकनेस लेते हैं जी दि र यह कुछ भी माल लें थिक्नेस देख्स माल लें इसी रैटिस हाद माल ली अब देखो यह यहां पर इसके थिक्नेस कितना इंगे ठीटा लिया रहा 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 हूं यहां से इस direction में इसकी thickness dx माली और यह angle dh, radius r है, तो यह इतने से portion बहुतर में देखूंगा, इस तरह से, तो यह thickness जोगी, यह dx, यह angle dh, और यह radius r, इन में relation होगा, r equals to, radius, sorry, angle equals to, r upon radius होता है, तो dx की value हो लिख सकता हूँ, r dh, यहां में जिए thickness होगी, इसको r dh लिख सकते हैं, और इस ring जिता area, तो ring the area हम लिखाते हैं, 2 pi r, इसकी सरक मतर हैं, तो इसको ठिकने से multiply कर देते हैं, तो 2 pi, small r, और capital r में relation लिख सकते हैं, यहां से, इस वाले triangle से, यह triangle ऐसे, यह r, यह theta, ठीकिए, यह small r, इन दुनों के relation क्या हो जाएगा, r equals to r sin theta, यह वाले triangle, ठीकिए, तो small r के देला r sin theta, और dh से लिख लिख, r d theta, यह ऐसे बन जाएगा area, रिंग का, 2 pi r square sin theta, d theta, ठीकिए, आगे है, हमारा area नहीं किसका, इस ring लिखा, अब इस वाले portion का surface area निकालना, तो surface area में तंसे बसे तो, एक smallest ring होगी, इसके radius 0, और वहां से radius बढ़ते जाए, बढ़ते जाए, बढ़ते जाए, ठीकिए, और कितनी radius तक आ रहा है, small r तक, इतना radius, यह हम, किसके respect को कर रहा है, angle के respect में हाँपर क्या करेंगे, integration करेंगे, तो इस वाले का, जब मैं area लिखूंगा, पूरा, कितना area य पूरे का सब्सक्राइब होगी यहांपर, वह जीरो डीरी अंगल बनाएगी, और कितने तर लेना में ठीटा तर लेना, जीरो से ठीटा से इसको integrate कर दो होगा, तो पूरे का सब्सक्राइब होगी, क्योंकि हम integration ठीटा के respect बढ़ता है, तो यहां पर छोटी से ring जो बनेगी, और यह वाली रिंग है कि थीटा इंगल होना रही तो पूरी का सर्फेस यह आज़ेगा इसको इंटिगेट कर तो यह आता है इसमें टूपाई आसको है तो भारा जाएगा साइन थीटा का उता है माइनस कॉस्स थीटा लिमेट उट करेंगे जीरो से थीटा माइनस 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 वन माइनस प्लस बजाएगा और यह एडिया जाएगा इसका और चौब तो इस रिजर्ट को डियरेक्ली भी ध्यान लग सकते हो ऐसे स्वियर है ठीके वह कोई कोई जो है इस कोई शीप में कि इस बैस यह भी थीट कमाइन कि भीए द्यान रा आध baik है कि यह ब jurisdictions कर दाए यह अश्जय का इस पॉर्शन का एरिया जो थीटा चाहिए काम आंब यही की कार्स पूरा एस्पिछर उटा थीटा है 4 by r square 4 by r square पूरे sphere को पूरे sphere से कितना flux पास हो रहा है तो flux passing through area 4 by r square is क्या हो जाएगा q by absolute non cause close पूरे से enclosed charge क्यों है क्यों पूरे से कितना हो जाएगा q upon epsilon 4 by r square कितने से कितना हो so flux passing through 2 by r square 1 minus cos theta तो इतने से कितना flux pass होगा 5 plus 2 यांसर हो जाएगा 4 by r square 2 by r square 1 minus cos theta स्वाल कर लेंगे यह से 2 times cancel तो 5 की वाल्यों होगे q upon 2 epsilon not 1 minus cos theta तो इतना flux pass होगा अभी के इक्केशन पर theta की वाल्यों भी जाएगा तो उसे 5 की वाल्यों होगे तो theta की वेल्यों हमें 60 degree देथी theta 60 degree है तो cos 60 दिखेंगे हम 1 by 2 1 minus 1 by 2 तो यह q by 4 epsilon not हो जाएगा ठीक तो यह इस तरह से इस cancel हो जाएगा हमारा यह theta angle बना रहा है यहां पर यह तो कितना plus pass होगा इतना plus pass होगा का कै किया मिले इसका पीना इतना निकाल सते हैं इतना होगा तो यह ज़िए रंटासर भी तो यह को जोगी है का त्युक्षों हो गया शुब यॐ घ्यू की müsste दो इस luce दीनगेạo हो त्युक्त वें से और इंचे में अंतुर आफंट आचार की इन अंफ प्यूद इंचार की ये लिएक प्यूद के लगए अट्टिक पहे पिडिए रखिए प्यूदy तो इसके वेसे पॉइंट पी एक्लोस तू तू सर्फेस है सेंटर के पास में इस पॉइंट पर इलेक्टरिक वो दिया हुगा है तो इसके वेसे एलेक्रिक फिल्ट होता है सिग्मा पॉण टू एप्सलिल नॉड ठीक एक पर सिग्मा को लिख सकते हैं चार्ज अपॉन सर्फेस एडिया क्यू बाइट यह सब पूरा सर्फेस एरिया मादल दिया हो जाएगा और इसे वैल्यू 10 दिया हो रहा है फिर क्याभा इसमें अब प्लास्टिक लेक्ट को रिफ्लेक्ट सेंग जस कापर लेंशिंग थे ऊंच की पूरे पर सीम चार्ज क्या होगा है मैंटली क्लेट यह मैंटली प्लेट पर हम क्या करते हैं उसके सर्फेस पर चार्ड जाता है इधर भी positive होगा, इधर भी positive होगा तो जो Q charge है यह equally equally divided हो जागा दोनों surface को जिसे यह plate है ऐसे total पूरा plus Q charge है तो इस वाली surface पर भी Q by 2 होगा और भी Q by 2 charge distributed हो जाएगा यह Q, ऐसे Q by 2 Q by 2 में जागा क्योंकि conductor की case में charge जैसे divided हो तो यहां तो sigma की value होगी जाएगी, surface charge density, वो charge upon surface area, Q by 2 हो जाएगा फिर आपने लिखा था, तंडर्सिंग प्लेटी वेस एलेक्रिक फिल्ट, इतना होता है तिक है, sigma upon epsilon not, उसको solve कर रहेंगे, sigma की value इतनी हाईगी है अबर Q by 2 होगा, upon epsilon not और यह मापिस जाएगा, तो value मापिस क्या जाएगी तो यह प्लास्टिक व्लेट को चार्ज दो, यह पर कंडेक्टिक व्लेट को सेम चार्ज दो, उसकी में से electric field हाईगा, point paper हो सेम ही रहेगा, वो change नहीं होगा बस charge distribution अलग हो जाएगा, इसकी charge density अलग होगी, इसकी charge density अलग होगी इसकी charge density यहाँ पर अगर निकालेंगे, तो sigma x qy a होगी, और यहाँ पर अलग हो जाएगी इस वारे surface will qy to charge आएगा, इधर वाले पर qy to charge आएगा, यह तो charge divided हो जाएगा तो जो charge density आएगी वही आएगी, और electric field की value वही आएगी, जो plastic plate है, non-conductive उसकी वैसे आएगी and और ऑप उसकी वैसे यह लिखेंगे आएगा यहाँ सेम आएगा तो आक है विक्तार है metallic plate है, metallic particle है तो जाइड कोई चार्ज रही है उसकी पोजिटीव चार्जिश, metallic plate है तो फोर्स की वह बता है, रहा ही तर फोर्स लगीगा तो यह उचार्ज ले लिल रहे लिए, लिए अठ्रेक्षिन लगे पर करते है कैसे कि जिसके सब्सक्राइट ही जाएगा, इस साइट नेग्टिव इस साइट पॉसिटिव तो नेग्रेटी वाला पास में होगा जादा, पॉजिटी वाला थोड़ा दूर होगा, comparatively, तो अट्रेक्शन जादा लागे, तो फाइनली अट्रेक्शन लागे, और यह रिमूव करेगा, तो तो वड्स द ग्लेट इसकांसर जाएगा, उसके पाद थड़ वाला है मारा, यह स्वेरिकल शेल है, इस पर टोटल क्यू चार्ज है, इसके सेंटर पे स्मॉल क्यू चार्ज है, और बाहर क्यू बान चार्ज है, तो नाइट पोर्स बताना है हमाँ, सेंटर वाले जार्ग पर, तो सेंटर वाले जार्ग पर नैट पोर्स बताना है तो यहां पर इलेक्टरि खाण इस जगें पर की कर मैं जी इभी इए होता सब्सक्रायें दा जाए ऑन दावके वह एगा को Este इसकी करिक देब्स जाखेंग जाखेगए इसकी वैज़े से प्लस इसकी वैजये से इसकी बई से अंदर जो प्लस टॉक्रॉक div क्योंकि यहां पर चाहने है कौई भी ख़ने कंपा आंक्लोसा जीरो अपलोसा जी रो थे यहां पर एकर भी जीरो इसकी भेशे व जीकुट कैहां है वैंना कछ्षू कफ़ी डीउसी निपने क्राइच गिम्फी पहर्न दियुक्तम Me तो यहाँ पर फोर्ट वाला पूम लगा भुड़े किसी फार्ट वाला क्रिशले इसमें कितना लग रहे है यह तो यहाँ नमी पर रहे है इस पर फोर्स कितना है आगर यह जल नहीं होता इसका एस पर भूष्य लगता है ये वह जए इसको भी smoked लगता है… ये इसको पो उसको बंबगता करता है?कि लगता संसको नहीं है नियुक्त और जिए एक पॉर्स लगा था निए अब यह फोन गदा अब यह गया क्यों क्यों आगया आब यह जो था था इसके वेसे इतरह पॉर्च लगा था तो प्लद और ने फोर्स फोर्स मतलब क्या है भी पिरमपान को पर क्षा ने क्या है ? इस würशानल क्ष़ायार ? मतलब इसके वेसे जे स्क मेड़ ब्लत हो रहा है तो को इसे için amazing करो यह shell नहीं था फेले, shell नहीं था तो यह इसे एक force लगाएगा इधर ठीके इसे पर जो nat force है वो 0 तो Electricfin-natt electricfin 0, तो nat force 0 होगा इसका मतलब यह जो force है यह किसी एक force बैलन्स हो रहा है जो just supposed it लगना ची तो shell की वे से इधर force लगता है यह point charge की वे से force लगएगा तो जो shell की वे से force लगएगा हुई right hand side पे लगएगा तो इसका अंतर हो जाएंगा तो shell की वे से force रजाएंगा towards right right side में कि तर Q1 की वे से कि तर force लगए है और nat force निगालेगे तो net electric field निगालेगे अंदर तो net electric field 0 इस पर net ports भी क्या होगा जीर वर रहेगा एक एक इसके माद एक small volume में reactive charges distributed है तो यह मालने नहीं हाँ पर charges है और एक radius 10 cm surrounding the total जाए इस पूरे charge वे radius 10 cm के radius सराउंड कर रही है इसे फ्लॉक्स पास हो दिया वह 25 तो इस पर चार्ज क्यों माल लो तो फ्लॉक्स Q अचलर नौट इसकी वालुगी भी 25 वोल्ट इंटो मीटर अब इस 20 cm की रेडिये जोना दिये अपने ऐसे तो उस्से किता फ्लॉक्स पास होगा इस 10 वाली के इंटे टॉटल जार्ज क्यों है 20 वाली के इंटे टॉटल जार्ज क्यों होगी रहेगा QE रहेगा पान से वही आएगा तो 6 वाल हो गया अब उस 6 वाल अग्रेशन ग्राफ वाला कि 6 वाल अगर समझ भी नहीं आता है तो देख लैसे हैं यहां पर कैसे करेंगी हमें दिया हुआ है एक Q दिया हुआ है L by 2 साइड दिया है ठीक है में जरी Q एक राट भी यहां पर ऐसे इसके लेंद L है इसके लेंद L by 2 इसकी वेला प्लड तेवी वेलास के टीए तरी जारा है और इस पर Uniformly Charged उनिटर इसकी पूरी रेंद पर उनिटर चाज़ज इस्टिपूटेद है अब यहां से इहर जाता है तब तक यह पूरी रोड ज़ाए से बहर नहीं ने करित गज़ों तो यहां पर देखो पहले पूरी रोड बाहर है, पूरी रोड बाहर है, तो इससे कितना चार्ज एंक्लोज है, क्यूब के इंदे टोटल चार्ज कितना है, तो च के इंदे प्लड चार्ज जीरो है, क्यू का वैलिई जीरो एंदे जीरो वाल प्लग जीरो तो प्लग जीरो का मतलप ब्राफ 0 से इसाट वहा, तो यह नियूदर जा रहा है, मालोब इस पे चार्ज लेंडया है, जो इस सब्सक्राइब एक रख जंदर जाती है, ती अब्णक चार्ज कितना है, लंडा, एक्सलेंपे चार्ज जोएगा, लंडा इंटू एस एपसिलन ओंट, तो फाय के वेल्या आ जाएगी, और यह V स्थील साहरा है, तो V equals to X by T, यह एक पर सुन में लिख सकते हम से मिस्फेंगे बी इंटु यह वह इसके यह अब है तो ब्लूद से अंदर आता जाए तो यह स्क्विल्यांट यह से लिए और यह के लौन के पूरिश्क को कम्प्रीट कर लिए अब क्या होगा यह रोड इंदर रहेगा अब क्या होगा यह रोड इधर कुम करती जाएगी और कंटिनियूस की एल बाइटु पोर्शन ही अंदर रहेगा को लिए तो अंदर रहेगा और बहुदन आगी तो अंदर रहेगा और लॉस्ट करते लोड़ लेंगे इतना अभी इससे पास अब तो जैसे अंदर आगे बहार निकली तब तक फ्लक्स कॉंस्टेंट रहेगा चेंज जी होगा क्योंकि जो चार्ज अंदर वो कॉंस्टेंट है ठीक फिर उसके बाद जब और इदर शिप्ट होने लगेगी अब इसकी रोड की लेंग दिक्रीज होने लग जाएगी जितने इतरा आएगा फिर आफिस सब्सक्राइ लेगी अफिर डिक्रीज होगा जड़िये से बहार निगलने लगेगी इधर से कम होदी जाएगी लेंग तेक इस टाइक ग्राफ हाजाएगा इसमें तेसे ग्राफ दिया वाला तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फिर चार्ज है क्यूँ एक ओपनेंड एस स्लिंट्रिकल वैसल इसके सेंटर पर रखा होगा है कि इनगे इसका हाप ही कोषण है यह यह वाला नहीं इतना ही कोषण है और इसके सेंटर पर क्यू चार्ज रहता है तो हमसे आख पूसता, पूरे से कितना flux pass हो रहा है, पूरे से इतना flux pass हो रहा है, क्योब आ एपसलोड, completely cylinder से, आधे से कितना होगा, प्लस, तो हमें ये दिया बाई कि हाफ portion है, इसके सेंटर परदगा होगा है, तो लेंना और क्योंगा इसके पार इसके पाद अप्जेक्ट्ट्ट्ट्ट्रिशन ते क्या गया थे एक पिल्ड दिया हुआ है अलग्स्त पता था राक्टैंड गरल यह अधीड के पैरल यह तो दिवह यह यह आक्सेस हो गई है यह यह एक्सिस हो गई और इदर होगे जैड तो यजड बनाएंगे तो यह जैड कि इदर होगा एक्स एक्सिस के परफंडिगूल है मतलब में अगर बाना चाहिए यहां पर जिमना सक्तमा यह जैट नो गया अब, इसए रखा होगा यह अपने, X Axis के परपेंड नहीं ही गूरों है, अब, इलेक्ट्रिक फिल्ड दे लिए होगा ऐसे लिए होगा है, 3 x 5 यह एलेक्ट्रिक फिल्ड है मारे, X और Y प्लेट में, इस आतो से कित्रा हम the less pass होगा तो इस सब ऐसे रखा हुआ है इसका इसका अबर और प्लेंग ने की पर्पेंडिकुल होगा तो यह फ्लेंग की पर्पेंडिकुल में बहुता एरिया वेक्टर एक्स-चीस के लोगभा है थो दीजिए होगा है तो यह फ्लॉपानटु की प्ले E dot A, तो अपर dot product कर तो इस price का, तो IK by IK multiply रहता है, तो यह जाएगा 3 by 5, E not का value है हमारा पास, 2 into 10 rest to power 3, और यह 0.2, ठीक है तो यह जाएगा, 0.4, और 1.2 by 5, 10 rest to power 3, तो यह 240 जाएगा, हमारा, गोल्ट into meter, यह newton meter square per column यह से रहक सकते हैं, तो यह simple situation area vector जोता है वो surface की perpendicular होता है, तो यह जाएगी पर्पेंटिकुल होता है, तो यह जाएगे पर्पेंटिकुल होता है, तो यह जाएगे पर्पेंटिकुल होता है, x-axis, तो area vector की direction x-axis के along, electric field, यह uniform है है, चेंज नहीं बहुर आपनी चार्ज दिस्किबूटेट एक रोड के उपर एक क्यूब इमेंग करना है small l length के बिलेंट सेंटर ऑफ दे क्यूब एक रोड के एक रोड है तो पर एक क्यूब बना जाते हैं क्यूब का एक पेस ही बनाते हैं front वाला इसका center क्यूब का इसके length L है और रोड के length भी L ही है तो रोड की center पर रहे है आधी रोड बाहर रहेगी आधी रोड अंदर रहेगी ठीकि टोटल चार्ज पर Q है टोटल L है तो unit length पर चार्ज जाएगे Q by L तो ये half length पर चार्ज कितना हो जाएगा half यू जाएगा टीकि पूरी पर Q है तो half पर किता हो Q by 2 तो Q से कितना चार्ज में इतना चार्ज है इतना चार्ज है इतना चार्ज है इतना इतना प्लक्स कितना पास होगा तो जाएगा Q by absolute non पूट कर देंगे तो ये Q by 2 absolute non हमसे बढ़ेगा हमारा application number fourth है हमारा इस पर दिए होए एक क्यूबी कर वाल्यूम है पांटेट बाए थे क्यूबी कर वाल्यूम में आदकें ये वाल्यूम है ये एक्से ये एक्से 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 तो ये एक्से तो इसके faces दिये वे एक X equals 0 तो यह जो wider plane है जो यह X axis पर X at Y axis पर तो इस वाले plane को मैं X equals 0 को वाले surface बोल सकता हूं तो यह X equals 0 वाली surface है यह वाली ठीक है, Y equals 0 वाली surface बतानी है तो Y equals 0 वाली surface यह वाली हो जाईगी इस पूरे plane पर Y के में 0 होगी प्रेक्षाचोचः आफ में x एक जाद वाली जाड़ और 2 वाली बताना है X equals to X Resistance में यह से अला में X Direction में यह सत्वाञेगृ सम्रावाली यहä एसे Yselvesoire & वाली surface तर पर वाल वाली यह बेटर्ठम वाली सभाण आई वाली जालेगा ऐसे ही जाड़ी फोलट एवाला पेच तो यह जाड पिस दिख्टा ही यह जाड़ीं वाला पेच। यह फीस तो जहिए इसक्का रे गला कशे तो ब स्काइफाइ है अगर फोल फेचा लोह क्टीवेश है में एक वेली भी हो है इक नॉट एक वाइल है आई के डिरेक्शन में एक एक्स एक्स विज़ा प्रेक्टरिक तो फ्लक्स कितना पास होगा अगया वे छाज़ पताना है तो फ्लक्स निकाल किर्व तो वह दो सब्सक्राइब जो इस एलेक्टरिक फिल्ट के हो प्रपेंडिगूर ईसटेक्टरिक प्रेक्टर उच हो एक श्क्रे तो एक श्क्राइब तो देखो तो यह पार्लल ला रही है आगई इसफरेंट वा भी प दोनों सर्फेस की क्या होगा परपेंटिबुलर परसु क्योंग दोनों य य जडल करें गतिंग vazplet ससे निकाल यह तो डी anything कीछ लेको एंक्षी में एंटर करेगा तो इन्टर करता है आपर और नाइटिव देंगu यहां से बाहर निकलेगा तो पाइघ आउ टूट को पाजडिव लेंगे अंगर जाने वाले को मेगे लेटीव लेसे आने वाले को पॉसिटिव लेतें ने पाइञ बार जेंक ने पो पहले अन्दर जा रहा है लाग-20 है अब इलेक्री निकाल लेते घ्टिविस तो इपर एक्स की वैल्युक में पूरतो इनकी वैल्यूस कर देते ई-णॉट की वैल्युकास घ्सने पवर 3 एक वैल्युद धेन वन सेंटीमेटर और ये 2 सेंटीमेटर तो यह आजाएगा हमारा तो पॉइंट पाइब टैम डेस्ट पावर थी न्यूटन पर कुलम एलेक्टरिक फिल्ड इस वाले पर ठेके अब एडिया वेक्टर और एलेक्टरिक फिल्ड दोनों सेम डियरेक्शन में है तो फ्लक्स कित्त हो जाएकर बाहर ने को लगा सिंपल ई इंटू ए कर देंगे देंगे में त्री औरे प्लस थी औरि माइनस फोर तो यह आगय है हमारा 0.25 न्यूटन मीटर स्क्वार अपॉन कुलम तो इतना अ फ्लक्स बाहर निकल रहा है तो नेट फ्लक्स किनल रहे रहा है और अन्दर आ रहा है जीरो भारत में निकल रहा है पतलब बाहर ही निकल यो तो ने नट फ्लक्स होगा, टोटल फ्लक्स उसको फाई आउट माईनस फाई इन तो तो जीरो है तो यही है जागा, 0.25 और यह किसके कहला है, क्यू इन अपॉन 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 नॉट हमें क्यू इन की वैल्यू निखाती है तो 0.25 किससे में डिपाई करतेंगे, 8.85 10 बेस्ट पाउर माइनस 12, एपसलो नॉट की वैल्यू, इसका मतभब 1 by 4 होता है तो इसको 4 से डिवाइड करतेंगे, तो यह लेगा हमारा 2.21 के असपास माइनस 12, कूल हम तो यह होगा हमाँ Q-in, तो फेले कहें के फ्लक्स इतालिया से कि तो फ्लक्स पास हो रहे, अंदर आ रहा है जीओ, बहार मिदल रहा है इतना, तो नेट फ्लक्स भी इतना होगा, और नेट फ्लक्स Q-in अपन एप्सल नोड होता है, एप्सल नोड को मंटिप्लाइए करतेंगे 5 से तो Q-in की वैल्यू बिल जाएगे तो इकेशन नंबर हमारा 4 हो गया, ठीक 6 वाला भी है वो बता चुकिया है सेवन्थ लाला, एक एलेक्रिक फील्ड है, स्फेरिकल सर्फेस, उसमें चार्ज दिया हुआ हमें तो यह से डैला मना हुआ है यह रडियस और यह डिस्टन्स तू आर तो सेंटर पर रखाव है चार्ज 10 रस तो पावर माइनस 7 कूलंड यहां पर पॉस्टिव चार्ज है, इसकी वज़े से इससे कितना प्लक्स पास हो जाए, तो फ्लक्स की वैलिए 5 पॉस्टिव प्लक्स पास हो जाए तो फ्लक्स की वैलिए 5 पॉस्टिव टूपवार माइनस 7 कूल यह रखा हुआ है इसकी वैसे निकालने इसके अंदर टोटाल चार्ज जीरो तो फ्लक्स भी जीरो हो जाएगा तो इस सैंध वाले कांसल हो जाएगा हमारा क्या के एफ वाले वाले ऊपर सकते हो जो से स्यलिंडर वाला गया था वैसे इस फिर वाला भी कर सकते हैं नाइन वाला एक स्फेरिकल वालू में चार्ज एंच सिटे जीवेजए लेक्ट्रिक फिल्ड बदाने हैं अंदर कितना एलेक्ट्रीद होगा खोगा यूनिफर्म टी चार्ज, इस फियर पुरे व्लमले चार्ज में तो उसकी विए से इंसाइट बर र दिस्टेंस पर एलेक्टरीक फिल्ट सेंटर से पूरे कंदर चार्ज है ठीक चार्जवें से टीर हो है तो हमने एलेक्टरीक फिल्ट लिखादा है रो आर अपान 3-Epsilon-NOT पूरे वॉल्यूम में चाहते है, uniformly distributed है, आधिस्टेंस पर यह अधर का, E equals to, R का value है हमरे पास, 2 x x to power minus 4, R का value, 4 x x to power minus 2, और EPSALOND, इसको solve करेंगे, अधर जाएगा, तो यह 9th number का regression हो गया, इसकी बाद हमें दिया था 14, 15, 16th, उनको भी बाज़ सकते हैं solve, एक linear charge है, उसकी charge density lambda दिये होगे, 8 distance पर electric field बताना है, simple formula, lambda 1.2, pi epsilon R, solve करेंगे आजाएगा, इसके बाद दूसरा भी long wire वाला ही हमारा क्रिप्शन है, उसमें क्या करना है हमें, यहाँ पर R radius में, एक electron इसके around revolve होगा है, electron, इससे positive charge, तो देखो, यह positive charge की विए से electric field इधर होगा, और इस electric field के विए से electron के force इधर लगेगा, यह जो force है, F equals to QE, इस electron पे जो लग रहा है, Q की value E नित देगे, तो इस जो force है, E into E, electron पे जो लग रहा है, यह क्या करेंगा, इसको centripetal force provide करेंगा, centripetal force होता है हमारा, Mv square by R, E, और linear charge के विए से electric field के होता है, lambda upon 2 pi epsilon not r, यह Mv square by R के एक पर होगा, R उड़ा cancel, तो Mv square की value, E lambda upon 2 pi epsilon not, फिर हमें के रिकाला है, हमें रिकाला थिसमें, kinetic energy of electron, तो electron के kinetic energy प्रदाने थी, क्यानेटिक energy को क्यों लग रहा होता है, half Mv square, अब Mv square की value तो है हमारे पास, हाफ अब लगा देंगे इसमें, तो तो 1 upon 4 pi epsilon not, और 1 upon 4 pi epsilon not की value की value की, 9 to 10 rest to power 9, electron पे charge, और lambda भी दिया वाई के इसमें के अंदर, 2 to 10 rest to power minus 8, तो तो इसे kinetic energy प्रदाने पे, तो तो क्यूशन अबर 15, और इसके बाद 16 question number है, एक long cylindrical volume में, uniformly charged density देंसिटी दिए है, तो इस cylindrical volume, तो तो इसके charge density इसकी, रो है, वॉल्य में charge है, charge density रो, हमें इसके अंदर एक point P है, उस पर electric field बनाना एक्स डिस्टेंस पर जिस पॉइंट पे electric field निकाने तो सिमेंट्रिक एक क्या रहाए इस बोशन सर्फेस बना लेंगे ऐसे बोशन सर्फेस बना लो ठीक है इसका volume क्या हो जाएगा इसकी length L मान लेता है तो volume हो जाएगा इसका pi x square L ठीक है तो इसके अंदर charge q in की value तो charge equals to rho into b charge density into volume charge density rho है तो rho into pi x square यह q in की value हो जाएगा वाली तो q in आगया हमारा अब simple होई क्या करेंगे electric field निकाने के तो यह वाली surface top वाली और यह bottom वाली surface ठीक है इसको positive charge मान लो यह negative मान लो तो electric field जो होगा वो जाएगा रेडिया आउटवर्ट होगा positive होगा तो ठीक है negative होगा रेडिया इंवर्ड होगा तो इस surface में electric field इदर area vector इदर perpendicular मतलब यहां से flux 0 pass होगा ऐसे यहां से flux में का लेंगा वह भी 0 होगा flux किससे पास होगा से इस curve surface से curve surface से किता flux पास होगा e.dx q in upon epsilon not तो कि इंदर मतलब जीओ curve से किता होगा तो यह uniformly distributed है और curve जो है यह बनाया जो हमने surface यह सारे points x distance पर रहुँच एलेक्रिक field uniform बहार रहे लाएगा curve surface सा surface यह है 2 pi x into l x radius है 2 pi x into l q in की value rho into pi x square l upon epsilon not कुछ cancel होगा pi से pi cancel होगा l से l cancel और 1 x cancel होगा तो यह rho x upon 2 epsilon not क्या किया मुझे इस point पर नहीं गालना था symmetric symmetric यह जो volume है इसके symmetric एक motion surface बनाए इस cylinder है तो motion surface पर cylindrical ही बनेगी cylindrical motion surface बना लिए इनना है ठीके x radius l तो इसके enclosed charge कितना होगा तो unit volume पर charge है q तो इतने volume में किता charge लाएगा rho into यह unit volume पर charge rho है ठीके कितने volume में charge charge अब कितना flux पास होगा flux की value इन दो में surface से 0 क्योंकि जो field होगा वो ऐसे radiary output होगा और तो curved surface से flux पास होगा बस और uniform है तो x distance पर e की value uniform होगी यहाँ पर जितना magnitude होगा वो same होगा e भाहरा जाएगा इसका surface एगया curved surface एगया 2 pi आजयल होगता है 2 pi x जीएगा r to x l simplify कर लेंगे यह e की value जाएग तो यह वाला question भी इस तरह से solve जाएगा तो यह homework वाले question होगा है हमारे तो इसके अलाभा हम और भी इदे को इसे plate वाले questions देख सकते हैं बिसे माल दो कोई plate है conducting plate तो टोटल चार्जर ने q चार्ज दिया किता जाल जीए plus q चार्ज तो इस वाले surface पर और इस वाले surface पर चार्ज होगा equally equally divided होगा इस पर भी q by 2 आएगा और इस पर भी q by 2 भी आएगा इस पर कोई plate नहीं है सिर्फ यह plate है इस वाले surface पर चार्ज दिया है ठीक है q by 2 q by 2 इस पर चार्ज दिया क्यासे करेंगी prove जिसे माल लो इस वाले surface पर चार्ज आधा है x q में से total charge q है q में से x इस पर आधा तो बच्चावर किता है इस पर q minus x अब यह conducting plate है conducting plate है तो अंदर कोई point लूँगा अंदर वाले point पर electric field होगा 0 अंदर कोई point लेंगे अंदर कोई तो point P पर वी electric field कहा जगा 0 तेकें plate का यह ए ए माल रखते हैं इसका भी area है इसका भी service area है तो charge density charge upon area होता है हमारा तो इस वाले की charge density वी जाएगी x upon है और इस वाले की charge density वी जाएगी q minus x upon है अब है positive charge है positive charge वी इस electric field हीदर इसके वी इस electric field हीदर होगा तो क्या आएगा sigma x upon a और इसके वीज़े electric field हीज़ आएगा तो opposite direction माइनस कर देंगे जब आउट divided by 2 भी आएगा इकपल से 0 epsilon not sigma upon to epsilon not तो इसके वीज़े से sigma upon to epsilon और इसके वीज़े से sigma अब sigma x की value यह लिख देंगे x upon 2 a epsilon not और a q minus x upon 2 a epsilon not यह comma जाएगा तो 0 के से चल जाएगा यहां के बचाएगा x minus q minus minus plus x x की value जाएगी q by 2 x और x 2x q जाएगा तो isolated है तो इधर भी x की value q by 2 यहां q by 2 तो equally charge divided होता है कोई भी plate है उसके आसपस कोई charge नहीं तो इधर भी q by 2, इधर भी q by 2 भाएगा तो हम 2 slo से यह इस वाले तरीके से screw कर सकते है ठीक अब दो दूसरा इसी में plate वाले में जिसे मालोग यह plate है इसको plus q charge दिया ने total और इसी के पास में को उसी plate रखे हुए इसको plus q charge दिया ठीकrawdę फिर नम से पुछा कि इनकी इसוסर्फेस इसकी सर्फेस पर कितना जाएगा इसकी इससड़ए सूनरा जाएगा इससवाली सूनरा जाएगा सूनरा जाएगा तो उसको भी findड़ सकते हैं कैसे वही इसलब पेसपर q है उधर ग्र Shape तो इस पर Q-X आएगा, आप यह एक पॉइंट यहां पर लेते हैं, फिर इस पॉइंट टो इलेक्टरी फिल्ट की होगा जीरो, यह X की वेए से इलेक्टरी फिल्ट इस डिरेक्शिन में हो, वो पॉजिटिव ले रहे हैं, पॉजिटिव वेए से अवे फ्रॉम पॉजिटिव ले रहे हैं, तो Q-X की वेए से इधर नेगेटिव आएगा, और यह प्लस Q पूरे पर इसकी वेए से इस साइड, वो भी क्या होगा, नेगेटिव आएगा इस साइड, तो इस साइड, तो इस माइनस 2Q अपान 2A एप्सल नाट इक पॉल्स जीरो, तो इस 2A इस 3Q आएटू, तो इस वाली पर चाज आएगा, वह एज़ग है, वह दहर बहुत इस वाली सर्फेस पर 3Q आए 2, तो इसने वाली सर्फेस पर 3Q आए 2 टोटल Q है, Q मेंनस 3Q आए 2 इस पर आया, तो X की वेए 3Q आए 2 होग हो, Q-3Q आए 2 मतलब इस वाली पर नेगेटिव मे इस पर minus q by 2 आएगा तो इस वाली surface पर हमेशा इसका just opposite charge आएगा, same magnitude नहीं, इस पर plus q by 2 आएगा ठीके, इस पर minus q by 2 आएगा तो इस पर plus q by 2 आएगा और total कितना दा 2q जाओ, 2q में से q by 2 इस पर 3q by 2 आएगा इसको चाहे तो हम gauss law से prove कर सकते है कि इस पर minus q by 2 आएगा, इस पर plus q by 2 आएगा ठीके, इस पर plus 3q by 2 है, इस पर minus q by 2 है, ठीके, हमें इस पर charge बताना है कि यह वाला जाएगा इस पर just opposite आएगा इस पर q1 मान लिया, इस पर 2q minus q1 मान लिया, अब एक point लेते हैं यहाँ पर इस जगे पर ठीके, यह point लिया लिया, अब इसकी वेसे, इस point पर electric field जोगा, 0 होगा इसको p मान लेते है point को, यह p के value 0, अब electric field लिगा लिए यह plus q1, plus q के वेसे 3 electric field होगा, अब इसकी वेसे net electric field दराएगा q upon 2 epsilon node a, इस q1 के वेसे भी दराएगा, उसको भी plus q1 upon 2 epsilon node a और इसकी वेसे दराएगा, minus 2q1 upon 2 epsilon node a 2 epsilon node तो दूरे चला गया, एक q plus q1 minus 2q, और यह minus minus plus q1 equals 0 तो यह 2q1 equals 2, यह minus q दे जाएगा तो plus q दे जाएगा, तो q1 की value plus q by 2 वागया, इस पर अगर minus q by 2 होगा, तो इस पर हमेशा plus q by 2 धी होगा तो इस पर अगर negative आएगा तो उसको पर उतना ही positive आएगा, अगर इसको positive आएगा तो उतना ही negative आएगा तो यह plate है तो, ऐसे बख्यों यह, इसकी inner surface पे चारज अगर q है, प्लस में, तो इसकी inner surface के हमेशा minus q आएगा इधि हाँ बख्याना, इधर plus q तो इधर minus q, इधर minus q by 2 तो इधर plus q by 2, तो इहाँ जाएगा plus 3 q by 2 तो यह हमारी इकी surface पे charges होगा, ऐसे बदा सकते हैं, तो क्या, इस पर क्यूं है, इस पर 2 q है, तो इकी inner outer surface पे charges कितने होगे इनर outer surface पे, इसकी इस वारी surface पे charge होगा, 3 q by 2, minus q by 2, इसकी plus q by 2, इस पर plus 3 q by 2 इसकी directly कैसे करना है इसको, तो directly करने का तरीका बदाना हो, जहाँ से जुनना, directly कैसे करेंगे, ऐसे plate पहला लखी हुई है, इसको plus q दिया, इसको 2 q दिया, तो इसकी outer surface और इसकी outer surface पे same charge होगा, कितना होगा, दोनों charges इसको add करो, और 2 से divide कर दो, तो यह 3 q by 2, तो इसकी outer surface प 3 q by 2 और इसकी outer surface में 3 q by 2 आएगा, अब balance पर दो charge इसको, कैसे, q है, 3 q by 2 इसको मिलगी है, अब यहाँ पर minus q by 2 आएगा, यहाँ minus 2, तो यहाँ plus q by 2, check करो, तो से directly कर सकते हैं, चाहे तो तो में सरीजे, यह q है, यह minus 2 q है, अब, यह q, यह minus 2 q, टोटल चार्ज, इतना, तो मतलब इस वाले पर भी minus q by 2 होगा, और इस पर भी minus q by 2 आएगा, यह fix है, total charge निकाला, उसको 2 से divided कर दिया, वो इसकी outer surface और इसकी outer surface पर होगा, फिर, यह plus q में से minus q by 2 ते, तो इसके क्या आएगा, इस पर आएगा, प्लस 3 q by 2, check कर करेंगे, और यह मिलेगा, यह, plus 3 q by 2 चेक करेंगे देनों, दोनों को एडियों को देने मिलेगा, इसके लाब आएगा, इसके लाब आएगा, 2 की जाएगा, मानलों 3 आएगा, एक और ग्लेटी है, इस पर q है, इस पर minus 2 q है, और इस पर लिएगा, इस भी 4 q, अब, पूछ लिए दुमसे, inner outer surface पर कितने कितने charges हो होंगे, method, total charge निका लेंगे, और इसको 2 से डिवाइडी कर देंगे, तो यह जाएगा, 5 minus 2, 3 q by 2, इसकी outer surface पर भी 3 q by 2 होगा, और इसकी outer surface पर भी 3 q by 2 होगा, अब क्यों है total, 3 q by 2 इसको मिला तो इसको क्या मिलेगा, minus q by 2, इधर minus q by 2, q by 2, तो plus q by 2, minus 2 q में से इसको कितना मिल रहा है, plus q by 2 मिल रहा है, इस वाले भी लिखता आजाएगा, तो इसमें, minus q by 2 कर देंगे हम, क्या कि आप, कि इसे charges दी होगे, क्योश्य मिलेगा कि इसकी inner outer पर गिता होगा, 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 आ गया, अब बैलस कर देंगे चार्ट इसको, प्लस Q में से 3Qby2 उतर गया, तो इसमें माइनस Qby2 यह जाएगा, करना कुछ नहीं है, इसमें माइनस 3Qby2 को एड़ कर देना है, सॉल करेंगे तो ही मिल जाएगा, इसमें माइनस Qby2 यह जाएगा, इसको निकालनेएmus, नहींक करना यह एदर कुछ को एड़वा, तो इख माम ट्राथ, इसमें माइनस Qby2 को एड़ को एड़ माइनस Qby2 को एड़ को, सॉल करेंगे मिल जाएगा, मैनस Qby2 यह जाएगा, तो इसमें माइनस Qby2 यह यह जाएगा, ठीक है, ब्लेट फालोग। अब हम चलते हैं, नेट्स्ट टॉपिक में हमारें, इलेक्ट्रिक पोटिंशियल फाइंड दराएं किस की वेजे, स्फियल की वेजे, होलो स्पियर, सॉलिड स्फियल की वेजे तो देखो, यहां पर लिख रहते हैं पैंने, लेक्ट्रिक, पिंशियल, डूटो होलोसफियर यह फिर कंडटिंग स्पियर भी भीस बीसे दोनँसे सेम बिखलेगा, होलोसफियर से निगालो ए प 우ैं सिबतना ए अ सिबतना मंने थे इस होगया, एडिये शार माल उलते हैं, चार्ज दीए इसको पॉजिटिव क्लस q एडिया एडिक्टिरिक फिल्ल निगया था हमने तो र के value radius से जाता है ठिके चाब़ तो अब एक्रिक फिल की value निकाल चेके हैं उससे निकाल सकते हो, कैसे यह relation होता है, Vr equals to minus infinity to r e dot dr यह अबार relation होता है ठिके potential कितना होगा यह है कोई point area में r distance पर इस पर electric potential infinity से जहां तक लाने में तो work done होगा, per unit charge यह फिर ऐसे निकाल सकते हैं अब e का value है मेरे पास कितना है kqy r square dr यह को electrical radially outward हो यह electric radially थरह होगा r vector भी थरही तो यह जोनों same direction में e dot dr को simple edr लही सकते हैं infinity to r इसको simplify करना आता है minus kq बाहर आजाएगा one upon r square था minus one by और r square minus minus plus पहले r रकेंगे kqy r फिर infinity रकेंगे तो 0 होगा one upon infinity 0 तो final हमें यह मिलेगा इसको directing कैसे कर सकते हैं यह charge पूरा symmetric है तो इस पूरे charge को मान सकते कि यहां पर concentrated है पूरा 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 इस पूरे charge को क्या मान सकते कि यहां पर concentrated है और इस से किपता distance पर है r distance पर तो 0.4 से r distance पर electric field kqy r मैं फिर ऐसे भी निखा सकते ठीक है तो यह आ गया हमाना इस आउन साइड पर आ गया kqy r surface पर r की value capital r को लिंग को surface पर क्या बजाएगा kqy r capital q लिया है मैं चार्ज को capital q लोगे आपर मापरे भी capital q kqy r यह रहेगा ठीक है और last हो जाएगा inside अब inside e की value क्या होती है 0 होती है ठीक है और relation होता है इकवल्स टू माइनस dv by dr अब यह 0 मिलना चाहिए इंसाइट पर 0 कब मिलेगा जब dv dv 0 dv 0 मतलब change in potential 0 change in potential 0 मतलब इंसाइट b की value क्या होगी constant तो b की value constant constant value जो surface पर होती ही उत्र ही होती है kq by r तो चीज़ धान लगी है अंदर जो potential होता है वो constant होता है पूरा polar sphere है conducting sphere है अंदर potential constant होगा जितना center के होगा ठीक है उतना ही यहां पर उतना ही surface पर कितना kq by r तो center से लेके surface तर potential constant होता है kq by r और जिसे surface से बाहर निकलेंगे kq by small r से vary करेंगा ऐसे r के inverse से भूच और जाहे तो और graph भी मना सकते है इसके लिए जैसा यह small r यह v तो center से लेके surface तर constant value है constant value अगर आप ऐसे आता है parallel line कितना kq by r फिर यह ieud अधे आप निकले निकले र हो आप की इंवस ही पूच्न इंवस ही पूच्न गराब ऐसे रहेख डाएगा dei-ואlow Train ऑफ यह potential graph बन जाएगा वह apoyo-spier और conducting sphere की बाज से second हो जाएगा due to uniformly charged sphere कि युनिफॉर्म ली चार्ज है मतब पूरे वॉल्म में उनिफॉर्म ली चार्ज इस्टी मुंटेट है पूरे वॉल्म के अंदर यह हो गया हमारा आर रेडियस पूरे वॉल्म में चार्ज है युनिफॉर्म ली डिस्टीबूटेट है इसमेफ थी पूजिशन आएग़ा आउसाइड आउसाइड पे लेक्रिक फिल्ड कोई के क्युव आया इसकोए तो पोटेंचल भी तुछ आएगा कि क्यू कि आउट्साइड प्रेटिक निकालता है कि तो होलो स्फिर या फिर उनिफॉर्म बिल्चार्ज्च उनिफॉर्म बिलचार्ज कंडटिंग उनिफॉर्मिल चांज स्फिर कुले वल्यू में चाहर तो बाहर किसी पॉइंट पर Electric field KQ by R square ही होता है तो POTENTIAL भी KQ by R ही मिलेगा हमें Surface पर निकालेंगे Surface पर भी electric field भाई होता है Holosphere की case में भी और uniformly charged field की case में भी Surface पर KQ by R मिलेगा ठेकेँ? बढ़ इनसाइड भी different होता है इंसाइट पे होलो स्फियर में अंदर जीरो होता है एलेक्ट्रिक फिल्ड और यूनिपॉम्ली चार्ज में अंदर एलेक्ट्रिक फिल्ड जीरो नहीं होता ठीक उसको भी एक लेते हैं इंसाइट वाले को आर लेस देना इंसाइट वे रेक्ट्रिक फिल्ड अंदर आगया ठीके इस प्यूनिट में नुकालना है आपटेंशल तो तो से निकाल जाते हैं जैग्धों को दूबवगउर्ट्रिक फिल्ड ग quantities फिल्ड यूंकी बारवाला प posting फिल्ड इसके वियूंकिया से पुटेंशल इंफिनिटीटी हो एक सफ कंद इंफिनिटीजी करने लाएंगे तो उसमें इसको आसके अब फिर यहां से यहां दत लिए भी.. वे आच जोगा स्रूज़ और यीशर लएंगे.. कि कि अगर यहां से यहां तक लाएं सरफेस से पिर सरफेस से यहां तक लाएंगे पिर e2.dr r से small r करें इसको solve कर लेते हैं तो बहार पर electric field कोता है kq by r square दामारा और अंदर यहां पर यहां पर electric field लोगा यहां पर electric field यह खदा नहीं क्या लिखा था kq small r upon capital q नहीं रहते है rq dr अब इसको solve करना है तो kq k के constant बहार लेंगे इसको kq बहार आगया यह 1 upon r square 1 upon r square क्या हो जाएगा minus 1 by r infinity से r plus small r क्या होगा small r क्या होगा r square right to small r r solve करो यह हो जाएगा हमारा minus 1 by r और यह 1 by 2 r square minus r square आइसा रिप देगे आइसा रिप देगे आइसा रिप देगे तो r cube को भी common लेंगा हम तो r cube को common लेंगे यहां पर आजाएगा r square plus r square by 2 minus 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 3 by 2 r square हो जाएगा minus 1 दर को जाएगे तो minus minus plus kq upon r cube 3 by 2 r square और यह minus r square by 2 2 को भी बाहर रहे जाएगा है तो यह final formula ऐसा रिप देगेगा तो फ़र लेंगे जाएगा तो फ़र लेंगे जाएगा तो final formula हो जाएगा e का kq upon 2 r cube 3 r square minus r square ठीक है same formula है gravitation से निन ता जए electric gravitational potential निगाला था हमने ठीक ही आएगा gravitational potential निगाला था y था gm upon 2 r cube 3 r square minus r square और electric potential भी kq बाकी सब सेम रहेगा तो यह आ जाएगा हमारा electric potential अंदर के इसे भी point में निगालेंगे मानलों center पे निगालेंगे center पे निगालेंगे तो center पे निगालेंगे तो small r अंदर के निगालेंगे तो यह आएगा पूटेंशल center पे तो यह आएगा potential center पे तो center पे 3 by 2 kq आ रहे दिवारगा value पूटेंशल पे 3 kq आ रहे फिर उसके बाद देखेंगे तो यह r इस minus r square से vary गर रहे है तो यह power 1 है यह power square है अतना parabola आएगा और 980 sign तो नीचे की तरफ पुलेगा तो इस तो parabolic shape आएगा यह इस पर आएगा तो कहां तर आएगा surface तक r तक surface के बाद फिर inverse के पूपूशन तो यह ऐसे जाएगा तो यह आएगा तो यह जाएगा तो यह जाएगा 3 by 2 kq by r kq by r उसके बाद यह जाएगा इसके वेसे uniform ले चार्ज़ के रहे है मतलब पूले volume में चार्ज़ है तो इसके वेसे एसके पर आएगा तो यह होगी हमारा potential ता वर्मूला और देखो जो conducting की बात करेंगे यहाँ पर जाएगा तो conducting sphere है conducting sphere और जो potential अगर हम लिखें तो देखो conducting sphere 27 पर आएगा चार्ज radius r तो इसमें charge density को कह लिए सकते हैं q upon 4 pi r square यह q का value तो बाहरा में potential लिखा था आउट साइड वेड आउट साइड वेड k q by r r k का value 1 upon 4 pi epsilon और q को कह लिए सकते हैं sigma into 4 pi r square तो इसको आउट को sigma की फॉप में लिख सकते हैं कैसे लिखेंगे 4 pi 4 pi के इसे sigma r square upon epsilon r इसे लिखेंगे तो स्मॉल r के लिएकर capital r यह capital r पर क्या दिखेंगे sigma r upon epsilon r surface पर इतना और inside इसे पर गया होता है जितना surface को रखाय उतना ही होता है अंगर इतना ही रहेगा सबीड़े को तो इसे sigma की फॉप में लिख सकते हैं तो कि surface charge density कि इसे रिखेंगे लिख सकते हैं तो यह हो गया है आपर अब निकालाएंगा potential energy of charge sphere अब निकालाएंगा electrostatic potential energy energy और पहले निकाल ले था, Uniformly Charged Sphere, Uniformly Charged Sphere, पूरे वॉल्यूम में चार्ज है, आर रेदी समान ले था, Total Charged Q मान ले, Volt 1 दिखे दो, चार्ज अंसीटी लेगी, चार्जपान वॉल्यूम दिखो पर ले आतgenommen है, तो ऐसे चार्ज अंसीटा से पनुंपधी पनुण है, यह तो घर शार्ज रेची था, तो चार्ज है ऐसका स्टेदी समान है लिद्टाइडिक बेंगार। तो स्फियर को मान सकते हैं कि बहुत सारे छोटे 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 ये ओलो स्फियर से मिलता बना हुआ है एक फिर दो फिर दी इस तरह से एक स्फियर हम लाते गए, क्यूप की चार्ज लाते गए जैसे बनते गए अब मान लेते हैं यहां पार एक holosphere मान लेता है एक sphere मान लेता है उसकी radius मान लेता है x इसके इंतर total charge कितना हुआ है? यह x radius के इंतर charge तो charge on sphere of radius x इसको small q जलते है चार्ज density इतनी है तो कितना है volume का charge? कितना volume मतलब 4 by 3 5 x cube इसका charge जाएगा इसको row से multiply कर देंगे और row का value 3 q upon 4 by r cube तो एक answer जाएगा 3 3 4 by 4 by तो q का value उसा देखेगा q x q upon r q कितना charge दोगा इस sphere के अंदर वाले के? अंदर वाले sphere इतना charge है तो इसकी surface पर इस point पर potential vp potential on point phi क्या हो जाएगा? इसकी वेज़े, सर्फ इसकी वेज़े से निकाल रहे है इतने से portion की वेज़े से अब ये भारवाला portion की ले रहे है सिर्फ इतने से portion की वेज़े potential निकाल रहे भारवाले की हुएड़ा होगी ये वाला नहीं है सिर्फ इतना ही है तो इसकी वेज़े से, इसकी surface पर इसकी वेज़े से surface पर अब ये पोटेंशल की होता है के क्यू रहे के क्यू रहे एक्स हो जाएगा ये का वेज़े वानपन पूर पैसल नोड रिख देते हैं क्यू की जगह ये अब ये पूरा square नहीं बनाए अब ये square इतना सबनाए क्यूंक हम दिर दिर square बना रहे बिली छोटा बनाए फिर इतना बनाए से charge अब ये इतना square बनगे है मुझे पूरा बनाना है तो पूरा बनाने के लिए अब चार्ज लाते जाएंगे आपके इंफिनिटी से हाधिल लाएंगे एंफिनिटी सी हांदल लाने में वर्क ड़न होगा मालो इसकी डिए जैए एक्स से बढ़ाकर X PLUS BX करें उह। कितने कोर्शन पे एक्स्टर चाल दाएगा कितना चाल दाना बढ़ेका कितना चाल इस दाना बढ़ेका तो चार्ज रिक्वायर्ड तू मेंक रेडियस एक्स से एक्स प्लस दी एक्स ते कितना रेडियस वता है डी एक्स रेडियस एक्स चार्ज लाना है तो कितना हो जाएगा इसका वॉल्यूम डी एक्स रेडियस का वॉल्यूम इसका वॉल्यूम तो गिता है 4Pi x2dx होता है तो इसका चार्ज कितना होगा इसको रोज से मट्टिप्लाइ करेंगे रोका वैल्यू 3Q अपॉन 4Pi rq तो 4Pi x2dx upon rq इतना चार्ज हम जहां पर आना पड़ेगा तहां से लाएंगे तो देखो पोटेंशल एक्स इसे डिपैंक करतें इंफिनिटी से एलेक्रिक फिल्ड में चार्ज आ रहा है ठीक है तो उसके वर्क्डन किसके एक्को बहलेगा तो d q charge को हम यहां पर लएंगे कितना potential difference है यहां पर potential इतना है इंफिनिटा है potential zero वर्क दन ऑ자 हएका लेक्रोल क्यों यहां यहां पर निकाल लène histó work done in bringing charge dq from infinity to point p infinity is a point p work done dw equals 2 into d v into dq that's how we subtract okay so v ka value ka humaara qb i ta humaara kqy x e ka value q q x q upon r q on x so yeh tha maara q x square upon 4 pi epsilon r q or dq ka value yeh hai maara 3 q x square x square dx upon r q yeh work done hugh toh total work done 0 se pura r 0 se pura r total work done and toh total work done hugh potential energy dh total work done i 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 Q2y2r, यह εψिलोन की फॉरम में लिखना जाओ दैसे Q2 upon 4 times 8i εψिलोन र तो यह होलो स्वेर लिखेर की पोटेंशिलोन देने हैं इने की पोटेंशिलोन देने की बड़न पोटेंशिलोन देने हैं तो यह कुछ पोटेंशिलोन होगी हमारा पोटेंशिल हो गया तो फils पोखिशिलोनो कि जीवीडालो यह समाँलो में अधिकिमाशिकिशन ते मेरा सिंदय splashing । इसपर चार्ज ने सिंदज सीगमा जलें पर माइनस सिगमा जलेंज हिस्पर प्लस सिंद। और यह square A है, यह B है, यह C है, इसकी radius small है, इसकी radius small b, और इस वाली की radius small c, तो यह ABC की radius होगी, charge density sigma, minus sigma sigma होगया, तुमसे पूछा question में, A का value किता होगा, B का value किता होगा, C का value किता होगा, इसको हम potentials को find कर सकते है, कैसे A पर निकालना है मिले potential, A पर potential एक तो खुद की वेज़े होगा, एक B की वेज़े होगा, और एक C की वेज़े होगा, तीनों की वेज़े होगा, इसकी surface पर कितना है, sigma है, radius A है, तो formula लोगता है, surface पर potential sigma r upon epsilon non, तो इसकी वेज़े होगा, sigma A upon epsilon non, A की वेज़े से A पर, अब B की वेज़े से A पर निकालेंगे, तो B की वज़े से, ये वाले स्पेर को ध्यान दो बागी, उस आपको भूई जाग, इसको ध्यान दो और तुम्हें इसके B के अंदर इस point पर potential बताना है, To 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 तो जिताँ C की surface को लोगा उतनी अंदर रोगा तो कितना जाएगा प्लस सिग्मा सी अपॉन एपसल नौड उसा सिग्मा अपॉन एपसल नौड को गामन ले लेंगे और ये A-B-C ठीक है? ऐसे B पर मैं निकाला है नालो और इस जाएब लेखना-जान उसे OS सब्फ़ेकर इस नौड़ थे उसte पर नौड़ वुरे इस पर निकाला है इसकी वहला है? इसकी वहलेसे इस पर निकाला है तो इसके बाहर पॉइंट पॉटेंचल होता है हमारा बाहर लिखाता हमने सिग्मा आर पॉन ये आर स्कॉरर पॉन आर किसके लिखा देना रहा है यह फॉर्मुला ना के क्यों आर ना हुंनू हमाँ.. हहाँ, यह था वरूला केको लिए खाता हमने वहना परफ़ पै एपसलणूद इसको ले पाता सिक्मा एपन फॉर पाई आर स्क्वार अपन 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 आपन आपन अपन अपना अपना होथा बाहर जेमेंट पितना होता है आर दा वैल्यू इसकी रेडियस मतलब ए तो यह आएगा सिग्मा ए स्क्वाइर अपॉन एपसल नॉट और कितने डिस्टेंस पर यह पॉइंट बी इस्टेंस पर यह एपसल नॉट बी गाल जाएगा यह व्रहता है बहार किसी पॉइंट पर इसकी रेडियस और स्मॉल अर्व इसके सेंट कितने डिस्टेंस पर समी उगणी हो जाएगा अब इसे तुम्हें C पर निगालना है, C पर कितना है तो C पर भी तीनों के वेसे है, A की वेसे भी होगा, B की वेसे भी होगा, C की वेसे कुछ से होगा एक तो यह find करना है, और एक करना है, condition दी हुई है, if A plus B equals to C if A plus B equals to C, then find relation but when VA, VB and VC, इन में relation होताना है VA की value निकाल लिए, और VB की value निकाल लिए, तो मैं क्या करना है, VC और निकालना है VC की value निकाल लिए फिर condition दी है, A plus B, C के एकोल है, इसकी radius plus इसकी radius, C के एकोल है तो VA, VB और VC में क्या relation होगा, यह तुम्हें बताना है ठीक है, और इसका answer जो है, वो तुम्हें, comment lecture में बताना है, कि इन में relation क्या रहेगा और VC की value भी बताना ही, क्या है लिए ठीक, इस type की value कर सकते हैं तो आज इतने ही पड़ेंगें, यह potential के formula, यह electrostatic potential नहीं का लिए derivation करके, और कुछ questions इस type के तो इन questions को तुम कर सकते है, solve, potential वाले formulas को भी कर सकते हो ठीक, इसके आगे जो हम next class में पढ़ेंगे, next lecture में तू आज के लिए इतना ही, okay, thank you कर सकते हैं झाल कर सकते हैं जू कर सकते हैं और गिए Um कर सकते हैं तो